हालो स्ट्रेंट्स आज की इंट्र्व्यू सेशन में हमारे साथ है दिनेश आयटी गौवाटी से आयटी गौवाटी को लेकर जितने भी आपके डाउट है प्लेसमेंट, फेकल्टी, एनवर्मेंट, केमपस सारे डाउट आप एकलियर हो जाएंगे, इंट्रिव्यू सेशन में आप लाश्ट तक बने रहें और चैनल पे नए तो परी चैनल को सस्क्राइब जरूर कर लेना और एक लाइक दिनेश के लिए हो जाना चीए और दिनेश आपका मैं तहदिल से बहुत बहुत धन्यवाद आभार व्यक्त करता हूँ कि आपने अपना केमती समय इस्ट्रेंट्स के डाउट किलियर करने के लिए दिये तो इस्ट्रेंट्स पहले आपका दिनेश से इंट्रोडेक्शन हो जाएं जालो नमस्कार साथियों कैसे हो आप लोग आए होप आप लोग अच्छे ही होंगे तो दोस्तो मैं हूँ दिनेश कुमार विज्व कर्मा मैं परिजन टाइम में आयाट बुहाटी से MSC कर रहा हूँ मेरा ब्रांच कमेश्टर ब्रांच से हूँ MSC 2020 स्टुडेंट हूँ मेरा MSC 1st year हो चुगा है अग MSC 2nd year चालो होगा जो कि स्टार्टिंग अगर्ष्ट से बहुत बहुत सुक्रिया दिनेश बहुत सा इस्ट्रेंट का डाउट होता है यहां पर फेकल्टी के सी है और अपने के सा एक सा isme किया है अपने किया के से गयें क्योंकि लिए और यार्ट का जो वातवरण है बहुत खुबसूरत है और वहां पर सिंगे सारव प्रोवाइड किये जाते हैं जिसके वज़व से पढ़ाई भी अच्छी होती है, कोई डिश्टरबेंस नहीं होता। और टीचर भी IIT Guati के बहुत अच्छे हैं, और प्लेस्मेंट भी अच्छा होता है। तो दोस्तुडेंट्स का सबसे मोस्ट क्यूसन प्लेस्मेंट को लेकर होता है। IIT Guati में प्लेस्मेंट कैसा होता है, किस टाइब की कमपनिया विजिट करती है। वातावरण में जो माहौल बनता है इस्टूटेंट को के माइंड को बहुत तेजी से विक्सित करता है और जिसके वज़ा से माइंड तेजी से विक्सित करता है और इमाजिनेशन पावर भी बहुत तेजी से बढ़ता है वहां के वातावरण के उनसार और इसे वज़ा से वह का प्लेशमेंट बहुत तेजी से बढ़ रहा है कई वर्स के तूलना में बहुत बहुत धन्यवाद दिनेश आपने बहुत सारे जानकारियां दी आप नए श्प्रेंट्स को आप क्या सजेशन देना चाहेंगे क्या सुजाव आप देना चाहेंगे इसके बारें बताएं दोस्तों मैं एक बात करना चाहता हूँ कि जब एडमीशन हो रहा था दियूरिंग फीलिंग फार एडमीशन तो मैं बहुत बड़ी गलती कर दिया था जो 24 होता है कॉलेज प्रिफरेंस का तो मैं बहुत गलती कर दिया था जैसे कि प्रिफरेंस आडर होता है आईटे गुहाटी फिर गुहाटी के बाद गाधे नगर फिर हैदराबाद फिर बियच्चू तो दोस्तों मैं गाधे नगर के जगह पर भीच्चू कर दिया था और मैं फिर बाद में फॉरम फेल करने के बाद पीके सर से कॉंटेक्ट किया तो पीके सर ने मुझे बताया कि आपको आयाटिक गुहाटी मिलना मुश्किल हो जाएगा अगर फॉस्ट राउंड में के जगह गाधे नगर किया जिसके वज़े से मुझे फॉस्ट राउंड में आयटे गाधे नगर मिला फिर सेकंड राउंड में गुहाटी तो दोस्तों अगर ये गलती मैं कांटेक्ट न किया होता पीके सर से तो मुझे आयटे गुहाटी मिलना भी मुश्किल हो जाता तो मेरा सपना भी अधूरा हो जाता जो कालेज गुहाटे पहुचने का सपना था तो इसलिए मैं पीके सर को बहुत-बहुत धन्यवाद देना चाहूंगा पीके सर से कांटिक्ट न करता तो मुझे कालेज आयटे गुहाटे भी नहीं मिल पाता है इंपोसिबल हो जाता मिलना तो मैं बहुत-बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं पीके सर को दोस्तों मुझे आप लोगों से भी निवेदन है कि अगर कोई समस्या हो रहा है फॉरम फील करने में या कांसलिंग कराने में जितने भी सारे प्रॉसेस है तो एक बार आप लोग किसी ने किसी से कांटिक्ट कर प्रॉसेस कांसलिंग करने का या एडमीशन का सारे प्रॉसेस का इंफार्मेशन देते रहते हैं इसलिए दोस्तों आप लोग भी कंटेक्ट करिए उनसे या अस्टेश हो जाए जब तक आपका सारा प्रॉसेस खतम न हो जाए एडमीशन का और कांसलिंग का सारा प्रॉसेस फीनिस नो हो जाए तो धन्यवाद धोस्तों